नेक्स्ट थ्योरम है prove that every convergent sequence converges to a unique limit. हमने लास्ट वीडियो में कन्वर्जेंट Sequence की डेफिनेशन की थी, ठीक है। अगर कोई Sequence किसी पॉइंट को कन्वर्ज कर रही है तो उस पॉइंट को उस Sequence की लिमिट कहते हैं कि limit n tends to infinity a n is equal to n, then L is the called the limit of the Sequence, ठीक है। अब ये थ्योरम हमें क्या कह रही है, अगर कोई कन्वर्जेंट Sequence है तो वो किसी न किसी पॉइंट को कन्वर्ज कर रही होगी, वो किसी एक यूनिक पॉइंट को ही कन्वर्ज करेगी। हमें यहाँ पर लिमिट की यूनिकनेस प्रूव करनी है। किसी भी क्वेश्चन में अगर यूनिकनेस प्रूव करनी हो तो हम उसकी तो टू डिस्टिंक्ट मानकर चलते हैं और प्रूव कर देते हैं कि वो दोनों इक्वल हैं, ठीक है। वही हम कर रहे हैं। सपोज that हमने एक Sequence ली ए एन, ये कैसी Sequence है, कन्वर्जेंट। अगर ये कन्वर्जेंट Sequence है, हमने मान लिया ये कन्वर्ज कर रही है two distinct real number L and L dash को। हमने माना है कि ये Sequence ऐसी है जो टू डिस्टिंक्ट नंबर को कन्वर्ज कर रही है। Let epsilon greater than zero be a given real number. Epsilon कोई भी पॉजिटिव नंबर है, ठीक है, बहुत स्मॉल क्वांटिटी होती है एप्सिलॉन। हमने क्या माना है कि ए एन की दो लिमिट हैं, एल और ए एल डैश। पहले हम मानते हैं कि ए एन एल को कन्वर्ज कर रहा है। Since a n converges to L, अगर ए एन एल को कन्वर्ज करेगा तो हम कन्वर्जेंट की डेफिनेशन लगाएंगे जो हमने लास्ट वीडियो में की थी। डेफिनेशन क्या थी, अगर ए एन एल को कन्वर्ज कर रहा है तो मुझे एक स्टेज मिलेगी, एक नेचुरल नंबर मिलेगा कि उसके बाद वाली सारी टर्म्स का डिफरेंस इस फिक्स्ड नंबर एल के साथ बहुत कम होगा, या फिर ये कहें कि एल की नेबरहुड में जाएंगी, इस स्टेज के, इस स्टेज एम और एम के बाद वाली सारी टर्म्स एल की नेबरहुड में जाएंगी, ठीक है। वही डेफिनेशन हम लगाएंगे कि मुझे एक पॉजिटिव इंटीजर एम वन मिल रहा है such that difference of a n minus L less than epsilon लिखिए या एप्सिलॉन बाई टू लिखिए, हमें बाद में इन्हें ऐड करना है, टोटल को एप्सिलॉन बनाना है, इसलिए हमने एप्सिलॉन बाई टू ले लिया। एप्सिलॉन बहुत छोटी क्वांटिटी है, एप्सिलॉन बाई टू भी एक पॉजिटिव छोटी क्वांटिटी है, ठीक है, for all n greater than equal to m one, ठीक है। फिर हमने माना कि ए एन तो एल डैश को भी कन्वर्ज कर रहा है, अगर ए एन एल डैश को कन्वर्ज कर रहा है तो उसके लिए भी mod of a n minus L dash less than epsilon by two होगा for all n greater than equal to m two, क्योंकि यहाँ पर लिमिट एल है, उसके लिए हो सकता है मुझे कोई और ने-, स्टेज मिल रही हो और एल डैश के लिए हो सकता है मुझे कोई और स्टेज मिल रही हो जिनके लिए इस तरीके का होल्ड कर रहा है। मान लीजिए एम की वैल्यू फाइव है, मान लीजिए मान लीजिए यहाँ पर जो एम वन है उसकी वैल्यू फाइव है, यानी पाँच और पाँच के बाद वाली सारी टर्म्स का डिफरेंस, पाँच और पाँच के बाद वाली पहली चार टर्म्स के बारे में मुझे नहीं पता क्या है, लेकिन पाँच और पाँच के बाद वाली आने वाली सारी टर्म इन्फिनिटी तक, उन सब का डिफरेंस एल के साथ एप्सिलॉन बाय टू से भी कम है। ठीक है, मान लीजिए एम टू की वैल्यू टेन है, ठीक है, कि यहाँ पर क्या हुआ, दस और दस के बाद वाली सारी टर्म्स का डिफरेंस एल डैश के साथ एप्सिलॉन बाय टू से भी कम है। यहाँ कितना है, पाँच के बाद, पाँच के बाद है तो यानी A six, A seven, A eight, A nine, A ten, A eleven up to so on, इन सब का डिफरेंस एल के साथ बहुत कम है। और यहाँ पर A ten, A eleven, A twelve, जो पाँच से शुरू हो रहा है वो ए टेन के लिए भी तो इस चीज़ को होल्ड कर रहा है, ए इलेवन के लिए भी इस चीज़ को होल्ड कर रहा है, ए ट्वेल्व के लिए भी इस चीज़ को होल्ड कर रहा है, और यहाँ ए टेन से ही शुरू है, यानी ए टेन और उसके बाद वाले सारे नंबर्स के लिए तो ये दोनों ट्रू हैं। ठीक है, तो हमने एम वन और एम टू का मैक्सिमम ले लिया और मैक्सिमम के लिए तो दोनों रिजल्ट होल्ड करेंगे एक साथ। ठीक है, उसके बाद नाउ हमें एल और एल डैश को इक्वल दिखाना है, तो हम इनके बीच का डिफरेंस जीरो को दिखाएंगे, अप्रोच कर रहा है या जीरो से भी कम है, जीरो के, जीरो के नियर है। Mod of L minus L dash, इसमें ए एन क्वान्टिटी ऐड कर दी, ए एन सब्ट्रैक्ट कर दिया। मोड क्वांटिटी हमारे पास रिजल्ट होता है mod of x plus y is less than equal to mod of x plus mod of y. इसी रिजल्ट का यूज़ किया, यहाँ पर एक्स ये है और वाई ये क्वांटिटी है, जब दोनों पर मोड अलग-अलग होगा तो ये इनक्वालिटी में चेंज हो जाएगा। ठीक है, मोड है तो मैं इसे ए एन माइनस एल लिख सकती हूँ, इसे A N minus L dash लिख सकती हूँ, लेकिन ये तो less than epsilon by two है और ये भी less than, strictly less than का सिंबल आएगा यहाँ। ठीक है, यानी mod of L minus L dash less than epsilon है। अगर मैं एप्सिलॉन को, आप इसको यहाँ जीरो करके एल और एल डैश को इक्वल भी कर सकते हैं। कुछ बुक्स में ये ऐसे ले लेता है कि एप्सिलॉन को अगर मैं जो, जो भी ये डिफरेंस होगा बाय थ्री ले लूँ तो यानी इनका डिफरेंस छोटा है L minus L dash by three से। कोई नंबर थ्री या मान लीजिए फाइव है, क्या वो छोटा हो सकता है फाइव बाई थ्री से? सेम नंबर को यहाँ इधर थ्री से डिवाइड करें, डिवाइड करने के बाद तो नंबर कम होता है। ठीक है, तो mod of L minus L dash less than mod of L minus L dash by three which is a contradiction. इसका मतलब हम एक कॉन्ट्राडिक्शन पर पहुंच गए। कॉन्ट्राडिक्शन पर पहुंच, कब पहुंचे? जब हम ये मानकर चले थे कि A N sequence two distinct limit को कन्वर्ज कर रही है। इसका मतलब ए एन सीक्वेंस के हमारी पोजीशन रॉन्ग है, जो ए एन सीक्वेंस है उसकी एक यूनिक लिमिट है। कुछ बुक्स में बच्चे यहाँ पर L minus L dash less than epsilon है तो हम इसे टेंड्स टू जीरो कर देते हैं, एप्सिलॉन बहुत स्मॉल क्वांटिटी है, तो L is equal to L dash भी लिखकर यहाँ पर भी करते हैं कि ए एन की दो अगर हम डिस्टिंक्ट लिमिट, दो लिमिट लेकर चलेंगे तो वो इक्वल ही आ जाएगी। तब आप यहाँ पर डिस्टिंक्ट वर्ड यूज़ ना करें बस। ठीक है, क्लियर।